हाई फ्रेंट्स तो आज की वीडियो में हम बात करने वाल है पिकलांग लोगों के बारे में आज हम उन पिकलांग लोगों के बारे में बात करेंगे जो हमेशा ही टैंसल में रहते हैं कि क्या उनको टैंप्रेरी सर्टिफिकेट के थुरू सरकारी नौकरी मिल पाएगी या न सब्सक्राइब करें तो सबस्क्राइब करें बात करने वाली हो विक लंग सैटिफिकेट बिकलंग साथ के लेडिए तो हमारे सामने दो कंडिशन आती है एक कंडिशन होती है कि हम उसको offline बनवाई दूसरी होती है क्या online बनवाई तो मैं आपको बता दूँ कि अगर आपके पास offline certificate नहीं है तो आप online certificate के लिए भी apply नहीं कर सकते हैं यह आपके पास होना बहुत ही जरूरी है क्योंकि जहां कहीं जाते हैं तो ट्रीखिअ के लिए when तो मैं बहुत है यह स्काइप箇ं दो pomål कि के बारे में तो में बता दूडव कि जो आपके पास temporary certificate है किया आप उसके द्वारा सरकारी नौकरी के लिए अपलाई कर सकते हैं तो मैं बता दो कि अगर आपके पास temporary certificate है तो आप सरकारी जॉप के लिए अपलाई कर सकते हैं तो उसके लिए भी कंडिशन होती है कि अगर जो आपका जो temporary certificate है उसमें जो डॉक्तर लोग date link के देते हैं वो expand ना हो उसके बाद आपको जो आपकी date expired हो चुकी है तो आप उसके जगह पे आपको अपने दूसरी कार्ट रिन्यू करवानी है और उसके बाद ही आप जॉप के कर सकते हैं तो यह temporary card होता है यह कोई ज्यादा बड़ा issue नहीं है मैं बता दो कि डॉक्तर के पाथ जाते हैं तो हमारी physical condition होती है उसको देखके वो हमें certificate पकड़ा देते हैं जो temporary certificate होता है क्योंकि वह बनाते हैं क्योंकि जो कुछ बिकलाकता है होती है वो समय के साथ इंप्र certificate पकड़ा देते हैं और उसमें एक date लिखके दे देते हैं कि हमारा certificate है वो इतनी डेट तक बैलिट रहेगा उसके बाद हमें जब हमारी date होती है जो certificate पे जो date date होती है वो जब expire हो जाती है उसके बाद हम फेसे उसको renew करा सकते हैं तो यही जाकारी थी मैं आपको देने वाल पर बरवाया है और जो certificate का date है वो शन तो हजार 39 के लिए है या सन 2030 के लिए है तो और अगर आप कोई नौकरी की तयारी कर रहा है वो आप संद 27 में देने वाले हैं तो आप बेसक ही आप उस नौकरी के लिए अपलाई कर सकते हैं अगर आपका जो certificate होता है वो बीच में भी तो आप अपनी जो date है उसको दिन्यू कर बाशकते हैं अपने certificate को रिन्यू कर रहाने के बाद आप उस जौब के लिए अपलाई कर सकते हैं ऐसा को इतना बड़ा इसूर नहीं है कि अगर आपके पास temporary certificate है तो आप जौब के लिए अपलाई कर सकते हैं तो दोस्तों मेंने य में साल के लिए बैलिड होना चाहिए अगर आप सर्काइट नौकरी के लिए अपनाई कर सकते हैं तो उससे एक-डू साल एक्षा डाइक होता है यहीं एक कंडिशन है अगर आपके साल एक्षा नहीं होगी तो आपकी जो जॉब है पो रुक भी सकती है उस पर कैस भी हो सकता ह है तो बता दो कि आपको यहीं कंडिशन अगर आपको सर्टिपिकेट है उसकी डेट एक्सपार होने वाली है तो आपको उसको फिर से रिन्यू कर वाले तो विरते हैं लिए नेस्ट वीडियो में तक तक के लिए बाए बाए